नमस्कार dear friends, welcome to Sajpe. हम आज आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं जिसमें आप अपने पैसे बचाएंगे, अपने फ्रेंड्स के पैसे भी बचाएंगे और एक अच्छी इनकम भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो जानते हैं साजपे के बारे में, इंट्रोडक्शन ऑफ कंपनी। ये एक आईटी कंपनी है जिसकी मातृ कंपनी Saaj IT solution LLP है, जिसे 2020 में राजस्थान के झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट में स्थापित किया गया था। हम झुंझुनू, जयपुर एवं पुणे में स्थित अपनी सभी शाखाओं के माध्यम से सेवाएं प्रदान करते हैं। हमारी company development and computer network के कई क्षेत्रों में काम करती है। इस कंपनी का नेतृत्व करने के लिए कंपनी के संस्थापक एंड सह संस्थापक के रूप में श्री मनीष जी स्वामी एंड संदीप जी दत्तवाल को धन्यवाद। M K tech I T solution private limited की स्थापना श्री मनीष जी स्वामी ने 2022 में राजस्थान के झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट में की थी। M K tech I T solution private limited हमें डेवलपमेंट और कंप्यूटर नेटवर्क सेवाएं प्रदान करती है। कंपनी ने अपने दो प्रकार के प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं, साजमनी और Sajpe. Saaj Money B to B model पर काम करता है, जो खुदरा विक्रेताओं को बड़े मार्जिन के साथ सेवाएं प्रदान करता है। Sajpe B to C model है, जो हर व्यक्ति को पैसे कमाने का अवसर प्रदान करता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। साजपे सर्विसेज। साजपे के अंदर बहुत सारी सर्विस अवेलेबल हैं, जैसे कि recharge, DTH recharge, electricity bill, water bill, insurance payment, gas booking, internet bill, EMI, FASTag recharge, insurance buy, all ticket booking, money transfer जैसी सर्विस यहाँ पे अवेलेबल हैं, जिसका हम लुत्फ़ उठा पाएंगे, आनंद ले पाएंगे और अपने पैसे बचा पाएंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। दोस्तों ये एक अच्छी कंपनी की पहल यहाँ पे हम मान सकते हैं। कंपनी ने एक अच्छी आ, सोच के साथ यहाँ पे ये चीज़ें लेके आ रही है, जिसको हम अभी आपके सामने जो डिस्प्ले हो रहा है इसमें आप देख भी पा रहे होंगे। हम इसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। आवश्यक जानकारी, साजपे में किसी प्रकार का चार्ज नहीं लगता है, जैसे joining fees, platform charge, surcharge, न्यूनतम बैलेंस। तो दोस्तों इस साजपे के अंदर आपको सर्विस यूज़ करने के लिए या इसमें ज्वाइन होने के लिए आपको कोई भी किसी प्रकार का चार्ज यहाँ पे नहीं देना होगा और यहाँ पे आपको न्यूनतम बैलेंस रखने की भी ज़रूरत नहीं है। दोस्तों साजपे केवल सर्विस यूज़ करने के लिए है, इसमें किसी प्रकार का इन्वेस्टमेंट नहीं कराया जाता है। दोस्तों साजपे के वॉलेट में पैसे डालना या उसमें किसी प्रकार कोई इन्वेस्टमेंट प्लान यहाँ पे नहीं है। साजपे आपको वॉलेट में पैसे डालने के लिए बाध्य बाध्य नहीं करता है दोस्तों। तो ये उसने साजपे के जो वॉलेट है इसके अंदर आपको पैसे डालने की ज़रूरत नहीं है। साजपे पर आपको सर्विसेज यूज़ करने पर Discount देता है, जो कि जीवन भर आपको मिलता रहेगा। ये Discount दी गई श्रेणी में हम देख सकते हैं। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हम अपनी श्रेणी की तरफ, जहाँ पे user commission per transaction. Per transaction का मतलब यहाँ पे ये है दोस्तों कि अगर आप जब भी कोई ट्रांजेक्शन आप करेंगे, ईच एंड एवरी ट्रांजेक्शन पे आपको कुछ ना कुछ कमीशन यहाँ पे दिया जाएगा।
तो दोस्तों देख सकते हैं हम यहाँ पे ऑपरेटर वाइज कमीशन यहाँ पे दिखाया है कंपनी ने, जैसे कि Airtel one percent, V I one percent, Jio one percent, B S N L one percent, Airtel D T Dish T V one percent, D two S one percent, Sun Direct one percent, Tata Sky one percent, Reliance Big T V one percent. Bill payment, bill payment के अंदर सभी सर्विसेज अब जितने भी सर्विस अवेलेबल हैं इस प्लेटफॉर्म में, उनमें सब में आपको 0.20% का कमीशन यहाँ पे दिया जाएगा। अब यहाँ पे एक एग्जांपल जो कंपनी ने दिया है वो सात सौ उन्नीस रुपये का है। हो सकता है यहाँ पे दस रुपये भी आप रिचार्ज कर रहे हो या हो सकता है आप लाख रुपये रिचार्ज कर रहे हो। यहाँ पे आपको ईच एंड एवरी ट्रांजैक्शन पे वन परसेंट का कमीशन यहाँ पे मिलने वाला है। जैसे यहाँ पे कुछ डिस्क्राइब किया गया है, हम इसको अच्छे से थोड़ा और एंड आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए आपने सात सौ उन्नीस रुपये का रिचार्ज करते तो एक परसेंट के हिसाब से आपका जो कमीशन बनता है वो सात रुपये उन्नीस पैसा बनता है और आपको कितना पे करना है, सात सौ ग्यारह रुपये इक्यासी पैसे ही आपको पे करने हैं। जहाँ पे नीचे आपको नोट लगाकर दिखाया गया है, यूज़ की हुई सर्विसेज का पेमेंट डिस्काउंट घटाकर ही लिया जाएगा। जैसे माना कि आपको सात सौ उन्नीस रुपये का रिचार्ज करना है तो सात सात रुपये उन्नीस पैसे आपका डिस्काउंट होने के बाद आपका शेष बैलेंस सात सौ ग्यारह रुपये इक्यासी पैसे बचते हैं, वही आपसे लिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे कंपनी ये क्लियर कर रही है कि आपको जो पेमेंट करना है वो आपका डिस्काउंट है वो माइनस करने के बाद ही आपको डिस्काउंट पेमेंट करना है और वो डिस्काउंट भी सॉफ्टवेयर जो है वो अपने एप्लीकेशन जो है वो अपने आप आपको डिस्काउंट करने के बाद जितना बैलेंस होगा उतना आपको शो करेगी और उसके बाद आपको पे करना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। अब दोस्तों हम जब स्टार्ट कर रहे थे वीडियो को तो उस टाइम पे हमने एक चीज़ बताई थी आपको कि आप अपने पैसे बचाएंगे, अपने फ्रेंड के पैसे भी बचाएंगे और आप यहाँ पे एक अच्छी इनकम भी कर पाएंगे। तो जो इनकम करने का जो पार्ट है दोस्तों वो यही है, यही पेज है जो आपको इनकम करा के देगा और आप इससे अच्छी एक इनकम कर पाएंगे। बस इसको अच्छे से देखना है और पढ़ना है और समझना है। पहले हम आपको आवश्यक जानकारी के बारे में बता देते हैं, उसके बाद हम आपकी जो स्क्रीन पे यहाँ पे जो टेबल दिख रहा है आपको, इस पे हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों साजपे आपको रेफरल कमीशन प्रदान करता है जो कि दी गई श्रेणी में देख सकते हैं, हम अभी इसको देखेंगे। इसके बदले आपको किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा और किसी प्रकार की कोई शर्त यहाँ पे नहीं है दोस्तों। <clears throat> ये अच्छी अच्छी बात है दोस्तों यहाँ पे कि आपको जो कमीशन मिलेगा उसके बदले आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा और कोई यहाँ पे शर्त भी नहीं है। रेफरल कमीशन सीधे आपके वॉलेट में आएगा, आपको आपको कभी भी अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं या उस कमीशन से कोई भी सर्विस आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जो भी कमीशन आपके वॉलेट में आएगा वो आप कभी भी अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर पाएंगे, ट्वेंटी फोर सेवन के लिए अवेलेबल होंगे। और जो आपके पास कमीशन आया उससे आप कोई सर्विस भी अगर यूज़ करना चाहें तो आप सर्विस भी यूज़ कर पाएंगे।
ये पैसा आपका है, इसको लेने के लिए किसी प्रकार की शर्त नहीं है तथा आपके वॉलेट के पैसे को आप किसी भी साजपे यूज़र को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं देना होगा। दोस्तों, ये कंपनी ने अच्छी पहल यहाँ पे की है और बोला है कि यहाँ पे आपको जो भी पैसा आपके वॉलेट में है वो आपका है, आप जिस जिस तरीके से यूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं, वो उसके लिए आप बिल्कुल फ्री हैं। चलिए दोस्तों, हम आते हैं अभी यूज़र रेफरल कमीशन पर ट्रांजैक्शन। तो यहाँ पे पर ट्रांजैक्शन का अगेन वही है जो हमने पहले डिस्कस किया था कि आपको जो भी कमीशन आएगा वो पर ट्रांजैक्शन आने वाला है। ईच एंड एवरी ट्रांजैक्शन का आपको कमीशन यहाँ पे प्राप्त होगा। तो चलिए हम जानते हैं रेफरल लेवल। लेवल्स यहाँ पे वन से लेके फाइव तक दी हुई हैं, one two three four five. और यहाँ पे यूज़र्स जो है जितने भी हैं, उसने कंपनी ने एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे पचास यूज़र का यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है। आप ये मत सोचना कि आप पचास से नीचे नहीं लगाएंगे तो लगाएंगे तो आपको कमीशन नहीं मिलेगा, या फिर पचास से ऊपर आप नहीं लगा सकते। यहाँ पे वो कोई लिमिट यहाँ पे नहीं रखी है कंपनी की तरफ से। आप चाहो तो एक भी लगा सकते हैं, चाहो तो आप पचास भी लगा सकते हैं, चाहो तो आप हंड्रेड भी लगा सकते हैं और एक लाख भी लगा सकते हैं। लेकिन कंपनी ने एक एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे दिखाया है कि फिफ्टी यूज़र आप लगाएंगे, आप फिफ्टी यूज़र को रेफ़र करेंगे। तो अगर फिफ्टी यूज़र को आप रेफ़र करेंगे और उन्होंने अगर सात सौ उन्नीस रुपये का रिचार्ज किया तो आपको फ़र्स्ट लेवल पे जो कमीशन होगा वन परसेंट, वन परसेंट के हिसाब से आपका जो कमीशन बनता है वो सात रुपये उन्नीस पैसे बनता है। और आपका टो, टोटल कमीशन जो होगा, टोटल आप अर्न करेंगे, कमाएंगे यहाँ पर, वो है आपका तीन सौ उनसठ रुपये पचास पैसे। इसी तरह चलते हैं हम नेक्स्ट लेवल की तरफ, जहाँ पे मान लीजिए कि आपने पचास लोगों को लगाया है, पचास यूज़र्स को लगाया, रेफ़र किया है और उन पचास लोगों ने फिर पचास पचास लोगों को रेफ़र कर दिया है, व्यक्तियों को रेफ़र कर दिया है, तो यहाँ पे जो यूज़र की संख्या होगी आपकी वो होगी दो सौ, दो हज़ार पाँच सौ। तो दो, दो हज़ार पाँच सौ यूज़रों ने अगर सात सौ उन्नीस रुपये का रिचार्ज किया तो आपको मिलेगा जीरो पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से आपका जो पर यूज़र कमीशन होगा वो तीन रुपये उनसठ पैसे होगा। और अगर टोटल कमीशन आप अगर यहाँ पे काउंट करें तो आपका जो कमीशन होगा वो आठ हज़ार नौ सौ सत्तासी रुपये पचास पैसे बनता है दोस्तों। इसी तरह हम अगर टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड यूज़र अगर पचास पचास यूज़र को रेफ़र करेंगे तो आपकी यूज़र की संख्या बनती है एक लाख पच्चीस हज़ार लेवल नंबर थ्री पे। अगर वो यूज़र भी अगर सात सौ उन्नीस रुपये का रिचार्ज करेंगे तो आपको कमीशन मिलेगा जीरो पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से, और पर यूज़र जो कमीशन आपको मिलने वाला है वो तीन रुपये उनसठ पैसे हैं, और टोटल जो कमीशन है वो है चार लाख उनचास हज़ार तीन सौ पिछहत्तर रुपये दोस्तों। अब ये जो पैसा है सर दोस्तों, जो टोटल कमीशन है ये डिपेंड करता है आपके यूज़र्स पे, डिपेंड करता है आपके यूज़र कितने ट्रांजेक्शन करते हैं। ये ओनली वन ट्रांजेक्शन का जो अमाउंट है वो दिखाया गया है यहाँ पर। हो सकता है आपके यूज़र दो तीन चार पाँच ट्रांजेक्शन भी यहाँ पे करें, तो अगर पाँच ट्रांजेक्शन करेंगे, चार करेंगे, तो ये जो अमाउंट है ये मल्टीप्लाई हो जाएगा दोस्तों।
बढ़ते हैं लेवल नंबर फोर की तरफ। अगर आपके एक लाख पच्चीस हज़ार यूज़र अगर पचास पचास यूज़र को रेफ़र करते हैं तो आपके यूज़र की जो संख्या बनती है वो बासठ लाख पचास हज़ार बनती है। और उन्होंने भी अगर सात सौ उन्नीस रुपये का रिचार्ज किया तो आपको पर यूज़र कमीशन 0.35% के हिसाब से पर यूज़र का जो कमीशन है दो रुपये इक्यावन पैसे मिलेगा। और टोटल जो आपका कमीशन होगा, टोटल अर्निंग जो आपकी होगी वो होगी एक करोड़ सत्तावन लाख अट्ठाईस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। दोस्तों देखिए दोस्तों, यहाँ पे जैसे जैसे आप लेवल इंक्रीज हो रही है वैसे वैसे आपका जो कमीशन है वो भी इंक्रीज हो रहा है और आपकी यूज़र भी इंक्रीज हो रहे हैं। चलिए दोस्तों चलते हैं लेवल नंबर फाइव पर, जहाँ पर अगर आपने बासठ लाख पचास हज़ार यूज़र ने अगर पचास पचास यूज़र को रेफ़र किया तो आपके यूज़र की संख्या बनेगी इकतीस करोड़ पच्चीस लाख। अगर उन्होंने भी अगर सात सौ उन्नीस रुपये का रिचार्ज किया तो 0.15% के हिसाब से आपको पर यूज़र जो कमीशन आएगा एक रुपया जीरो सात पैसा। और आपका जो टोटल कमीशन जो होगा यहाँ पर वो thirty three crore seventy lakh thirty one thousand two hundred fifty होगा। दोस्तों मैं आपको फिर बता दूं, तैंतीस करोड़ सत्तर लाख इकतीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आप अर्न कर लेंगे दोस्तों यहाँ से, अगर आपने पचास लोगों से रेफ़र स्टार्ट किया और आगे की आपकी अगर जो टीम है वो अगर पचास पचास लोगों को रेफ़र करती है तो आप दोस्तों ये जो अचीवमेंट है बहुत जल्दी आप यहाँ पे करने वाले हो दोस्तों। ज़रूरी नहीं है दोस्तों ये अचीवमेंट आप आज करने वाले हो या आने वाले एक महीने में करने वाले हो, हो सकता है ये अचीवमेंट आप आने वाले एक साल में करने वाले हो, लेकिन फिर भी दोस्तों एक साल में भी अगर आपको यहाँ पे इतना बड़ा अमाउंट अगर कमीशन के तौर पे कंपनी की तरफ से दिया जाता है तो दोस्तों मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा अमाउंट है यहाँ पर, और आपकी जो मेहनत है वो आपकी वेस्ट, वेस्ट नहीं जाएगी दोस्तों यहाँ पर। चलो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। कंपनी की तरफ से यहाँ पे नेक्स्ट जो पेज है वो थैंक यू का है और यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है, मैं आपको उस इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूँ। ऊपर की टॉप राइट में आपको दिख रहा होगा सी I N, जो कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, आप इसको कंपनी आइडेंटिफिकेशन नंबर भी बोल सकते हैं, जिसको सी I N बोलते हैं। ये C I N government of India में जब कोई कंपनी रजिस्टर होती है वहाँ से ये मिलता है दोस्तों। जी दूसरा जो है हमारा यहाँ पे G S T N, G S T N आप सभी लोग जानते हैं जी एस टी क्या होता है, वही जी एस टी यहाँ पे दी हुई है, आप इसको भी वेरीफाई कर सकते हैं। आवश्यक जानकारी को हम पढ़ लेते हैं एक बार। कंपनी का मकसद लोगों की मदद करते हुए सभी लोगों तक पहुंचना है और इसीलिए कंपनी आपको कमीशन देती है। बिल्कुल दोस्तों, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि आप यहाँ पे अपना पैसा भी बचाएंगे, अपने दोस्तों का पैसा बचाएंगे और यहाँ पे एक अच्छी खासी आप अर्निंग भी कर पाएंगे, इनकम कर पाएंगे।
दोस्तों, बाज़ार में ऐसी भी एप्लीकेशन है जो आपसे सर्विस के साथ चार्ज लेते हैं। आपको इस चार्ज से बचाने के लिए कंपनी ने ये एप्लीकेशन लॉन्च की है। बिल्कुल दोस्तों, कोई भी कंपनी अपनी कोई एप्लीकेशन या कोई प्रोडक्ट लॉन्च करती है तो उसके पीछे का एक लॉजिक होता है और उस लॉजिक को यहाँ पे कंपनी ने थोड़ा सा दर्शाने की कोशिश की है कि आप, आप लोग जो सर्विस यूज़ कर रहे हो उसको सर्विस को यूज़ करने के लिए आपने कितने एप्लीकेशन को कुछ ना कुछ दिया है। तो यहाँ पर आइए और अपने पैसे भी बचाइए और वो जो चार्ज लग रहा है उसको भी बचाइए और अपने दोस्तों के पैसे भी बचाइए। दोस्तों, कोई भी यूज़र या हमारा कोई मेंबर आपसे किसी प्रकार की फ़ीस या कोई चार्ज अगर लेता है तो आप हमें दिए गए संपर्क पर सूचना दें। बिल्कुल दोस्तों, कंपनी ने यहाँ पे क्लियर किया है कि अगर आपके पास आपसे कोई पैसा वैसे लेता है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके बता दे, बता सकते हैं और उसके अगेंस्ट कंपनी एक स्ट्रॉन्ग एक्शन लेगी। दोस्तों, अगर किसी भी यूज़र को किसी भी प्रकार की कोई भी टेक्निकल समस्या आती है तो कंपनी के support number, email आईडी, WhatsApp पर आप संपर्क कर सकते हैं। साजपे में आपके साथ किसी प्रकार का अगर फ्रॉड होता है तो इसकी जिम्मेदारी कंपनी लेती है तथा उसका समाधान करके आपको आपका पेमेंट रिफंड करेगी। दोस्तों, powered by M K tech I T solution private limited, ये जो साजपे है इसको लॉन्च करने वाली जो कंपनी है उसका नाम है M K tech I T solution private limited. अगर दोस्तों यहाँ पे कुछ भी समझ में नहीं आया है आपको तो आप हमारे साजपे चैनल पर रात को साढ़े आठ बजे ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पर रोज़ लाइव मीटिंग चलती है और आप अपने सवाल एंड जवाब यहाँ पे कर सकते हैं। Thank you so much.